आज के इस वीडियो में हम आपको पुरानी साड़ियों से ये नई डिज़ाइन का पायदान बनाना सिखाएँगे। ये देखिए, ये हमने इस doormate की एक कली बनाकर तैयार कर ली है। ये doormate हम 30 फंदों का बना रहे हैं और इसे बनाने में हम छह नंबर सिलाई का यूज कर रहे हैं और एक इंच चौड़ी कपड़े की पट्टी का यूज कर रहे हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप सिलाई में तीस फंदे डाल लें। तो इस तरह से सिलाई को पकड़ना है और इसमें इस तरह से आप तीस फंदे डाल लें। अगर आप doormate बड़ा बनाना चाहते हैं तो फंदों की संख्या ज्यादा लें और अगर छोटा बनाना चाहते हैं तो फंदों की संख्या कम लें। तो इस तरह से पहले आप तीस फंदों का डाल लें। तो ये doormate हम आपको तीस फंदों से ही बता रहे हैं। तो इस तरह से फंदे डालने के बाद में यहाँ से तीस फंदे डालने के बाद में हमने इसे यहाँ से बनाना स्टार्ट किया था। तो अब यहाँ पर सिलाई में हमारे पास फिर से तीस फंदे आ गए हैं। तो यहाँ से हम आपको बताएँगे कि किस तरह से हमने इसे ये वाली कली हमने बनाकर तैयार की है। तो यहाँ से हम दूसरा कलर अटैच करेंगे। तो ये जो हमने डिजाइन बनाई है ये हम अलग कलर से बनाएँगे, इसलिए हमने यहाँ से कपड़े की पट्टी को कट करके अलग कर दिया है। तो यहाँ से अब हम रेड कलर अटैच करेंगे। तो यहाँ पर सिलाई में जो तीस फंदे हैं ये सारे फंदे हम रेड कलर से बुन लेंगे। तो यहाँ से इस तरह से हमें रेड कलर अटैच करना है। तो इस तरह से हम ये सारे फंदे बुन लेते हैं रेड कलर से ही। और ये जो कपड़े की पट्टी हमने कट कर दी है इसे हम इस तरह से बुनाई में ही दबा लेते हैं। तो इस तरह से इसे बुनाई में दबाते जाएँ और ये सारे फंदे रेड से बुन लें। और अगर आप सेम कलर से बनाना चाहते हैं सारी कलियाँ तो आपको यहाँ से इस कपड़े की पट्टी को कट करने की जरूरत नहीं है। जो नेक्स्ट कली हम बनाएँगे वो आप यहीं से इस कलर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए इस साइड से हमने ये सारे फंदे बुन लिए हैं। अब यहाँ से पहला फंदा हम बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे, कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे। और अब यहाँ से ये रेड कलर के सारे फंदे हम इस साइड से भी ऐसे ही बुन लेते हैं। तो इसी तरह से हम आपको ये सारे फंदे बुनकर दिखा देते हैं। तो इस तरह से हमने सारे फंदे बुन लिए हैं यहाँ तक। अब यहाँ से हम फिर से रेड कलर से ही बुनेंगे और इस बार हम इस साइड ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। तो यहाँ तक ये सारे फंदे हम बुन लेते हैं। देखिए यहाँ तक हमने ये सारे फंदे बुन लिए हैं और ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे और अब यहाँ से ये सारे फंदे हम ऐसे ही बुन लेंगे। तो इस साइड से यहाँ तक ये सारे फंदे हम बुन लेते हैं। तो इस तरह से यहाँ तक ये हमने सारे फंदे बुन लिए हैं। तो इसी तरह से हम एक बार और बुनेंगे, इस साइड से ये फंदे बुनेंगे और इस साइड ये दो फंदे इस बार और हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। तो इसी तरह से हम आपको एक बार और बुनकर दिखा देते हैं। ये देखिए ये हमने एक बार और इस तरह से बुन लिया है। तो अब जिस तरह से हमने ये पहली कली बनाई थी और यहाँ से हमने इसे बनाना स्टार्ट किया था, तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने ये एक दो तीन, तीन लाइनें हमने बनाई थी और इसमें भी हमने ये एक दो तीन, तीन लाइनें यहाँ पर बना ली हैं। तो यहाँ से हमारी दूसरी कली स्टार्ट हो गई है। तो जिस तरह से हमने ये वाली कली बनाई है सेम उसी तरह से हम आपको यहाँ पर दूसरी वाली कली भी बनाकर दिखाएंगे, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से आपको इसे स्टार्ट करना है। तो अब देखिए यहाँ पर हमने ये तीन लाइनें बनानी है रेड कलर से। तो अब यहाँ पर जो हमने ग्रीन कलर से तीन लाइनें बनाई है, एक दो तीन। अब यहाँ से हम ये वाला कलर अटैच करेंगे और इस कलर से अब हमें तीन लाइनें बनानी है। तो इस साइड से हम हर बार दो दो फंदे छोड़ते जाएंगे और इस साइड से हम सारे फंदे बुनते जाएंगे। तो अब यहाँ से हम रेड को तो इस तरह से दबा लेते हैं और यहाँ से हम ये ब्राउन कलर अटैच करेंगे इस तरह से और यहाँ से ये रेड कलर को हम इस तरह से एक बार दबा देते हैं, क्योंकि ये हमें दबाते हुए लेके जाना है। यहाँ पर हम जैसे यहाँ पर ये डिजाइन बनाई है हमने इस कलर से, तो यहाँ पर तीन लाइनों तक हमें ये कलर बैक साइड में दबाते हुए लेके जाना है रेड कलर। यहाँ पर भी हमने ये कलर इस तरह से दबाते हुए हम यहाँ तक ले गए थे। और अब देखिए यहाँ से हमें ब्राउन कलर से ही बुनना है इस तरह से। तो इस तरह से हम बुनते जाएंगे और यहाँ पर हमने दो दो फंदे हमने दो बार छोड़ दिए थे, तो इस बार रेड कलर के ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ेंगे और यहाँ तक के सारे फंदे हम बुन लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पर ये दो दो फंदे हमने पहले छोड़ दिए थे बिना बुने, तो इस बार ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेते हैं। और अब इस साइड से भी ये ब्राउन कलर के सारे फंदे यहाँ तक हम ऐसे ही बुन लेते हैं। तो इस तरह से हम आपको ये सारे फंदे बुनकर दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ तक हमने ये सारे फंदे बुन लिए हैं। तो इसी तरह से हमें दो बार और बुनना है। इस साइड हमें दो दो फंदे बिना बुने छोड़ना है। तो यहाँ से हम बुनना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर इस बार ये दो फंदे बिना बुने छोड़ेंगे, यहीं से हम पलट जाएंगे और ये सारे फंदे बुन लेंगे। फिर से इस साइड से बुनना स्टार्ट करेंगे और ये दो फंदे छोड़ेंगे और यहीं से हम पलट जाएंगे। तो इसी तरह से हम दो बार और बुन लेते हैं। तो इस तरह से हम आपको दो बार और बुनकर दिखा देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने दो बार और बुन लिया है। तो अब इस कलर की भी एक दो तीन, तीन लाइनें हमने बना ली हैं। अब यहाँ से फिर से हम रेड कलर से बनाएंगे तीन लाइनें। तो आप देख सकते हैं इस कली में हमने पहले येलो कलर से बनाया, फिर ग्रीन कलर से, फिर से हमने येलो कलर से बनाया है। तो अब यहाँ से हम फिर से रेड कलर से बनाएंगे। तो अब यहाँ से हम ब्राउन कलर को तो इस तरह से दबा लेंगे और रेड कलर से बुनेंगे। तो रेड कलर हम आप देख सकते हैं बैक साइड में बुनाई में इस तरह से हम दबाते हुए आ रहे हैं रेड कलर को। तो अब यहाँ से हम रेड कलर से बुनेंगे इस तरह से, और ब्राउन कलर को हम इस तरह से बुनाई में दबा लेंगे। यहाँ से हमें रेड से बुनना है और इस साइड से इस बार हम ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ेंगे। तो ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ने हैं और यहीं से हमें सिलाई को पलटना है। हम रेड कलर से बुन लेते हैं यहाँ तक।
तो देखिए इस बार हम ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ेंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेते हैं। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे और अब इस साइड से ये रेड कलर के सारे फंदे हम इसी तरह से रेड कलर से ही बुन लेते हैं। तो इसी तरह से हम आपको ये सारे फंदे बुनकर दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ तक ये हमने सारे फंदे बुन लिए हैं रेड कलर के। तो इसी तरह से हम रेड कलर से दो बार और बुन लेंगे। इस साइड से हम दो बार दो दो फंदे और छोड़ देंगे और इसी तरह से हम बुन लेंगे, जिससे कि रेड कलर की फिर से हमारे पास तीन लाइनें बनकर रेडी हो जाएंगी। और उसके बाद हमें ब्राउन कलर से बुनना है। फिर ब्राउन कलर से भी हम तीन बार बुनेंगे। इस साइड से दो दो फंदे हम छोड़ते हुए बुनेंगे। तो जिस तरह से हमने जो पहली कली बनाई है इसमें पहले हमने येलो कलर से बनाया है और फिर यहाँ से ग्रीन, फिर येलो और फिर ग्रीन। तो इसी तरह से हमने रेड से बना लिया, फिर ब्राउन से बना लिया। अब इस बार हम रेड से और तीन लाइनें बना लेंगे और फिर ब्राउन से तीन लाइनें बना लेंगे, जिससे कि यहाँ तक ये कली बनकर कंप्लीट हो जाएगी। तो इसी तरह से हम आपको यहाँ तक बनाकर दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ तक हमने इसे बुन लिया है। अब हम यहाँ पर ये जो हमने पिंक कलर से यहाँ पर ये जो डिजाइन बनाई है, ये वाली डिजाइन हम यहाँ पर बनाएंगे येलो कलर से। तो कलर चेंज कर रहे हैं हम, तो यहाँ से हम येलो कलर अटैच करेंगे इस तरह से। और ये रेड कलर और ब्राउन कलर के कपड़े की पट्टी को हम इस तरह से बुनाई में ही दबा लेंगे। अगर आपको परेशानी हो तो आप इन्हें यहाँ से कट कर दें और नेक्स्ट यहाँ पर हम जो आधी कली बनाएंगे उसमें आप फिर से अटैच कर लें। तो यहाँ पर जो हमने यहाँ पर ये जो डिजाइन बनाई है उसी तरह से हम इसमें ये वाली डिजाइन बनाने के बाद में फिर से ये कलर अटैच करेंगे। तो हम इन्हें बुनाई में ही दबा रहे हैं, यहाँ पर कट नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ से हम येलो कलर से बुनेंगे। इस तरह से। और इस बार ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे, क्योंकि हम इस साइड हर बार हम दो दो फंदे हम बिना बुने छोड़ते आ रहे हैं। तो इस बार ये दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे और अब यहाँ से हम येलो कलर के फंदे बुन लेते हैं।
तो ये हमने सारे फंदे बुन लिए हैं। तो अब हमारे पास येलो कलर के छह फंदे हमारे पास बचे हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो यहाँ तक तो हमने इस साइड दो दो फंदे हमने हर बार छोड़े हैं बिना बुने, लेकिन अब हम यहाँ पर ये जो येलो कलर के फंदे हैं इनमें हम इस साइड से हर बार एक एक फंदा ही बिना बुने छोड़ेंगे और पलट जाएंगे। तो एक बार मैं आपको बुनकर दिखा देती हूँ। तो यहाँ से ये वाला फंदा हमने बुना, ये दो फंदे हमने बुने और अब यहाँ से हम ये दोनों कपड़े की पट्टी जो है इनको हम इस तरह से बुनाई में दबा लेंगे। ये तीन, चार और ये पांच, पांच फंदे हमने बुने और इस बार हम ये वाला फंदा हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे। और अब यहाँ से हम कि येलो कलर के पांच फंदे हम इस साइड से बुन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब यहां से फिर से हम इसी तरह से बुनेंगे, इस साइड से बुनेंगे और इस साइड से हम हर बार हम एक एक फंदा छोड़ते जाएंगे। ये फंदा हमने बुन लिया, दूसरा फंदा भी बुन लिया और अब यहाँ से ये दोनों कपड़े की पट्टी जो है इनको हम इस तरह से बुनाई में दबा लेंगे। और ये तीन और ये चार फंदे हमने बुने और इस बार ये वाला फंदा हम बिना बुने छोड़ देंगे और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को आगे की तरफ करेंगे और यहाँ से हम ये चार फंदे बुन लेते हैं। फिर से इस साइड से बुनेंगे, ये हमने बुन लिया और ये वाला फंदा भी बुन लिया। और अब यहाँ से ये दोनों कपड़े की पट्टी जो है इनको हम बुनाई में दबा लेंगे इस तरह से और ये वाला फंदा भी बुन लिया और इस बार ये वाला फंदा छोड़ देंगे हम बिना बुने और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। यहाँ से तीनों फंदे बुन लेते हैं। अब हम दो फंदे बुनेंगे, ये एक और ये दो, और ये वाला फंदा हम बिना बुने छोड़ देंगे। इधर से ये दो फंदे हम बुन लेते हैं इस तरह से। और अब इस बार हम एक फंदा बुनेंगे और यहीं से सिलाई को पलट लेंगे।
और ये वाला फंदा हम बुन लेते हैं। तो इस तरह से ये हमारी दूसरी कली यहाँ तक आधी बनकर कंप्लीट हो गई है। अब हमें आगे की आधी कली हमें बनानी है। तो पहले हमने यहाँ पर ये येलो कलर के फंदे जो हैं, छह फंदे, इनमें से हमने इस साइड एक एक फंदा छोड़ते हुए हमने बुना है और इस बार हम इस साइड से हर बार एक एक फंदा बुनते जाएँगे। तो यहाँ से ये पहला फंदा हम बुनेंगे। तो इस बार हमें ये वाला फंदा बुनना है, तो इनके बीच की गैपिंग कम करने के लिए यहाँ से हम एक फंदा उठा लेते हैं और इस सिलाई में डाल देंगे। अब ये उठाया हुआ फंदा और ये नेक्स्ट फंदा, दोनों फंदे हम एक साथ बुन लेते हैं और यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ करेंगे और यहाँ से हम ये दो फंदे बुन लेते हैं। अब इधर से फिर से हम ये दो फंदे बुनेंगे और इस बार हमें ये वाला फंदा हमें बुनना है। तो इनके बीच की गैपिंग कम करने के लिए हम यहाँ से उठा लेते हैं एक फंदा और ये फंदा उठा के इस सिलाई में डाल देते हैं। अब ये उठाया हुआ फंदा और नेक्स्ट फंदा, दोनों फंदे हम एक साथ बुनेंगे इस तरह से। और अब यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे, कपड़े की पट्टी को आगे की तरफ कर लेंगे। इसी तरह से हमें हर बार एक एक फंदा बुनते जाना है। ये येलो कलर के फंदे जो हमने एक एक छोड़े थे वो, तो इसी तरह से हम आपको ये येलो कलर के यहाँ तक सारे फंदे बुनकर दिखा देते हैं। तो देखिए ये हमने इस तरह से येलो कलर के सारे फंदे बुन लिए हैं। अब यहाँ से येलो कलर को हम कट कर देंगे और अब यहाँ से हम ब्राउन कलर से बुनेंगे। तो यहाँ से हमने ये ब्राउन कलर हम दबाते हुए आ रहे हैं दोनों कलर यहाँ से, तो यहाँ से हम ब्राउन कलर से बुनेंगे फंदे अब। और यहाँ से हम इन कपड़े की पट्टी को इस तरह से दबा लेंगे। अब इस बार हमें ये दो फंदे हमें बुनने हैं। तो अब हम हर बार इस साइड से दो दो फंदे हम बुनते जाएँगे। तो इस बार हम ये दो फंदे बुनेंगे। तो इनके बीच की गैपिंग ज्यादा है तो यहाँ से हम दो फंदे हम उठा लेते हैं बीच में से। ये हमने एक फंदा उठाया और यहाँ से हम एक फंदा और उठा लेते हैं इस तरह से। अब ये दो उठाए हुए फंदे और ये नेक्स्ट फंदा, तो ये तीन फंदे हम एक साथ बुन लेते हैं इस तरह से। और ये वाला फंदा भी हम बुन लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने दो फंदे बुन लिए हैं ब्राउन कलर के। और अब यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे, कपड़े की पट्टी को दोनों सिलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे। और अब यहाँ से ये सारे फंदे यहाँ तक हम ब्राउन कलर से ही बुन लेते हैं।
तो ये हमने सारे फंदे बुन लिए हैं ब्राउन कलर के। तो इसी तरह से हमें इस साइड से हर बार दो दो फंदे हमें बुनते जाना है। तो इसी तरह से हम ब्राउन कलर से दो बार और बुन लेंगे। तो यहाँ पर ये दो दो फंदे दो बार और हैं, तो दो बार और हम बुन लेते हैं इस साइड से। और इनके बीच की गैपिंग कम करने के लिए हम यहाँ से एक एक फंदा हम उठा लेंगे, जिससे कि यहाँ पर बीच में जाली नहीं पड़ेगी और बुनाई में भी फिनिशिंग रहेगी। तो इसी तरह से हम आपको दो बार और बुनकर दिखा देते हैं यहाँ तक। देखिए यहाँ तक हमने ब्राउन कलर के सारे फंदे हमने बुन लिए हैं। अब यहाँ से हम रेड कलर से बुनेंगे और इस साइड ये जो हमने दो दो फंदे यहाँ पर छोड़े थे, तो इस साइड से हम हर बार रेड कलर के दो दो फंदे हम बुनते जाएंगे। देखिए यहाँ से अब हम ब्राउन को इस तरह से दबा लेंगे और यहाँ से अब हम रेड कलर से बुनेंगे। और यहाँ से हम ब्राउन कलर को इस तरह से बुनाई में दबाते हुए जाएंगे। तो इस तरह से हम रेड कलर से बुन लेंगे। यहाँ से हम ये दो दो फंदे तीन बार हम रेड से बुन लेंगे, उसके बाद में हम फिर से ब्राउन से बुनेंगे। तो फिर यहाँ से ये दो दो फंदे हमने तीन बार छोड़े यहाँ पर, तो ये हम ब्राउन से बुन लेंगे। उसके बाद में फिर से हम रेड कलर अटैच करेंगे और यहाँ से ये दो दो फंदे हमने जो तीन बार छोड़े हैं ये हम रेड कलर से बुन लेंगे। तो इसी तरह से इस साइड से हम हर बार दो दो फंदे बुनते जाएंगे। तो जिस कलर के फंदे हैं उसी कलर से हमें बुनना है। तो इसी तरह से यहाँ तक हम बुन लेंगे तो ये कली हमारी बनकर कंप्लीट हो जाएगी। तो इसी तरह से हम आपको ये कली कंप्लीट बनाकर दिखा देते हैं। ये देखिए, ये हमने यहाँ तक सारे फंदे बुन लिए हैं और इस तरह से ये हमारी दूसरी कली भी बनकर कंप्लीट हो गई है। तो इसे हमने यहाँ से बनाना स्टार्ट किया था और यहाँ पर ये बनकर कंप्लीट हो गई है। तो जिस तरह से हमने ये पहली कली बनाई थी, बिल्कुल उसी तरह से हमने दूसरी वाली कली भी यहाँ तक बनाकर कंप्लीट कर ली है। तो इसी तरह से हम सारी कलियां बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ से हम दूसरा कलर अटैच करेंगे और उससे हम नेक्स्ट कली बनाकर कंप्लीट करेंगे। अगर आप चाहें तो सेम कलर से भी सारी कलियां बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम आपको सारी कलियां बनाकर दिखा देते हैं।